पिजूस पत्रा का सवाल है यहाँ पर सर 2KVA का जनरेटर सेल पी स्टार्ट चाहिए प्राइस कितना है रिपलाई जरूर करना और यहाँ पर एक और कमेंट है जो कि 3KVA से रिलेटर है मतलब कि इनको चाहिए 2KVA से ज्यादा और 3KVA के आसपास तो गाइस यहाँ पर हम यही बात करने वाले है एक जनरेटर के बारे में जो कि है 2.8KVA का जनरेटर है तो इनके लिए यह जनरेटर सही है काफी सही है क्योंकि यहाँ पर इसमें सेल्फ इस्टार्ट भी मिल जाता है और रिकोईल इस्टार्ट भी मिल जाता है मतलब कि यहाँ पर रसी से भी आप इस्टाट कर सकते हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं गए generator में यह काफी सही generator आपके लिए रहेगा home use के लिए या फिर चोटे मोटे समाने electronic समान काफी अच्छे तरीके से आप इसमें चला सकते हैं तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस generator का price की यहाँ पर इसका price कितना पड़ेगा और इसमें क्या क्या स्पेसिविकेसन आपको मिल जाते हैं सारत details मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा इसमें आपको कितना load डालना है तो ये सारी चीज मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो का इन तक देखते रहेगा चैनल में पहली बारा है तो जैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा बेल अकोन कॉल में सेट कर लिजएगा तो चलिए वीडियो सुर करते हैं नमस्कार दोस्तो मैं हून हूँ जैक और आप देख रहे हैं DRC चैनल दोस्तों बात करते हैं यहां पर इसका generator के बारे में यहां पर generator का look सोय थे काफ़ी खुबसुरत है यहां पर गैचल बनायागु बनाया है यह जो कि हम बोल सकते हैं जो आपका रसी से लपेटा होता है उसको हम इसको घीचेंगे तो यहाँ पर जो है आप इसको start कर सकते हैं मतलब कि यहाँ पर दो option आपको मिल जाता है अब बात करते हैं इसका model number क्या है कौन सा generator है स्वगाई से यहाँ पर इसका model number है GE3000PS इसका model number है अगर आप यहाँ पर चाते हैं तो यहाँ पर market में अगर आपको यह generator नहीं मिलता है तो लगभग इसका same लगभग इसी टाइप से आप generator आप market में परता कर सकते हैं और वो generator आप खरीच सकते हैं कोई दिकत नहीं आएगी और यहां पर बात करते हैं कौन सा मतलब कितने KVAK है इसमें कितना load डालेंगे यह सारी चीज़ इस specification के उपर हम बात करते हैं और बात करेंगे price वीडियो के last में तो price जो है वीडियो के last में बताने वालों तो वीडियो का इंट तक देखते रहेगा अब बात करते हैं इस पेरिशिवकेसन के उपर तो यहां पर दूस्तों 2.8KVAK के यहां पर आपको जो है इसमें अल्टर्नेटल मिल जाता है या फिर हम कह सकते है जनरेटर यह ज़ो है अमारा 2.8 के VA का generator हमारा बन जाता है और वह हम बात करते हैं इसका maximum output के बारे मतलब maximum power के बारे में तो यहाँ पर maximum power इसका है 2800 watt और यहाँ पर हम बात करते हैं तो इसमें हम rated मतलब जो है power इसमें हम कितना डालेंगे तो यह लगभख हम डालेंगे 2500 watt के आसपास मतलब इससे ज़्यादा हमको नहीं डालना है इससे हमको जो है कम ही डालना है लगभख 2200 watt के आसपास हम इसमें load डालेंगे काफी अच्छा है यहाँ पर आपका generator चलने वाला है 2200 watt से लेकर के 25 watt तक डाल सकते हैं उससे उपर आप मन डालिएगा अब बात करते हैं आपर इसमें voltage हमें कितना मिलेगा तो गाईज यहाँ पर AC voltage आपको देगा यह निकालके 225 watt मतलब कि 225 watt का इहाँ पर आपको current मिल जाएगा जो कि काफी सही है और काफी इतना से ज़्यादा हमें voltage की जरूरत भी नहीं पड़ती है अब यहाँ पर बात करते हैं इंजन का power कितना है मतलब कि कितने HP का इंजन इसमें हमारा मिल जाता है तो यहाँ पर दोस्तों 6.5 HP का इसमें इंजन है मतलब 6.5 HP का इसमें आपको इंजन मिल जाता है और यहाँ पर जो इंजन का RPM स्पीड है वो RPM यहाँ पर आपको 3600 मिल जाता है मतलब कि RPM अगर आपको पता नहीं है तो मैं आपको बता दूँ अगर आप इसका generator का जो speed है मतलब engine का speed हमारा जो run होता है घुमता है एक मिनट में 3600 का जो है round यह मतलब कि घुमेगा मतलब RPM का मतलब यह होता है और बात करते हैं fuel tank capacity तो यहाँ पर petrol इसमें लगेगा और इसका जो capacity है इसमें आप 20 लिटर 500 ग्राम के तक इसमें आप डाल सकते हैं मतलब 25 लिटर का यहाँ पर fuel आप इसमें डाल सकते हैं petrol और वहीं बात करते हैं इसमें तेल कितना खाएगा मतलब एक घंटे में fuel consumption कितना करेगा तो दोस्तों एक घंटे में अगर आप इसको full load में चलाते हैं तो लगभग एक दसमलोग 3 लिटर के आसपस खाएगा मतलब एक लिटर 300 ग्राम के आसपस एक घंटे में petrol खाएगा अगर आप इसमें कम load डालते हैं अगर आप करते हैं तो अपने से भी चेंज कर सकते हैं और इसमें 600 ml आपको डालना है काफी सही रहेगा इन बारत करते हैं इसमें वेट कितना पड़ जाते हैं मतलब इसका generator का weight कितना पड़ जाता है तो kayakश इसका gross weight है 48 kg अगर आप इसमें petrol डालते हैं तो उसका जो है वजन कम या फिर जादा हो सकता है अगर मान लेते हैं दल सीटर आप डालते हैं तो हो सकता है उसका वजन कुछ जादा बढ़ जाता है तो उतना ज्यादा वजन भी नहीं है काफी सही है आप दो आदमी जो है दो आदमी इसको कहीं भी इसको उठा के काफी असानी से ले जा सकते हैं और बात करते हैं इसका बैटरी जैसे कि यहाँ पर जो सेल भी स्टार्ट के लिए बैटरी इसमें लगा हुआ है वो है 12 वुल्ट का बैटरी लगा हुआ है 9 AH का अब बात करते हैं इसका प्राइस के उपर तो गाइस यहाँ पर इसका प्राइस लगभग पढ़ जाता है 38,000 से लेकर के 40,000 के प्राइस में आपको मिल जाया का मार्केट में मार्केट में अलग अलग प्राइस होते हैं हो सकता है आपके मार्केट में कम प्राइस हो या फिर ज्यादा प्राइस हो सकता है यह मैं आपको एक आइडिया बता देता हूँ कि लग भग प्राइस कितना हो सकता है और बात करते हैं इस जनरेटर के बारे में वाड का दो अम्प्लिफ attacker शाकी नाओ या पिर चारण पांच ऑरण इस टाइके लिए मतलब छोटा प्रग्राम इसमें आप कर सकते हैं कोई दीकत नहीं आएगी 2500 वाट कट तक आप इसमें लोड डालिए काफ़ी सहर हैगा उससे ज्यादा मट डालिएगा तो चलिए आज के वीडियो को लाइक करिएगा सेर करिएगा अपने दोस्तों साथ चैनल में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल अकॉल में सेट करिजएगा क्योंकि डिजन स्लेटर डाइस से वीडियो अपलोड आपको मिलते रहेंगे या फिर मसीन से रिलेटेड जनरेटर के उपर या फिर बहुत सारे आपको वीडियो मिलेंगे इस चैनल में तो सब्सक्राइब जोरू करिजएगा बेल अकॉन कॉल में सेट कर क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा ता आपके पाट नोटिपिकेशन मिल जाएगा और कमेंट करेंगा वीडियो कैसा लगा फिर वीडियो की इस टॉपिक पर चाहिए अपना सुजहाव या फिर जो भी है कमेंट में जुरू बताएगा मिलता है अगले वीड वा नदे मात्रम